स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा दस का क्यूज़ अभ्यास, जो कि विषय गणित, English और हिंदी का है। तीनों विषयों का करेंगे स्टूडेंट्स हम इसी वीडियो के अंदर, एक ही वीडियो में तीनों विषय सॉल्व किए जाएंगे, जो कि वीक तीन और सोलह जुलाई 2022 का है। चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन देखिए, अजय और जूही ने संख्या रेखा का उपयोग करते हुए दो परिमेय संख्या दो बट्टे पाँच, एक बट्टे पाँच को जोड़ा। आकृति ने उनके जोड़ने के कार्य को दर्शाया गया है। दोनों में से किसने दोनों संख्याओं को सही जोड़ा है? उत्तर हो जाएगा अजय। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, दी गई संख्या रेखा दो परिमेय संख्याओं के योग को दर्शाती है। निम्न में से जोड़ी जाने वाली दो संख्याएं कौन सी है? दो बट्टे सात और चार बट्टे सात उत्तर हो जाएगा। अगला है चार बट्टे नौ, तीन बट्टे नौ, एक बट्टे नौ का योग क्या होगा? आठ बट्टे नौ योग होगा। इक्कीस बट्टे चार माइनस उन्नीस बट्टे छः पच्चीस बट्टे बारह होता है। दी गई परिमेय संख्याओं का अंतर बताना है। सत्रह बट्टे इक्कीस, तेरह बट्टे इक्कीस के बीच में अंतर क्या हो जाएगा? चार बट्टे इक्कीस हो जाएगा। दो परिमेय संख्याएं सात बट्टे आठ और पाँच बट्टे चार के अंतर का ज्ञात करने का पहला चरण है आठ और चार का लसा लेना, ताकि उनके हर सेम हो जाएं। तो अगला चरण क्या होगा? हर के रूप में इस लसा के साथ दी गई परिमेय संख्याओं के समतुल्य परिमेय संख्या ज्ञात करना। ऊपर नीचे उससे मल्टीप्लाई कर लेंगे, गुना कर लेंगे। अगला देखिए, दी गई संख्या रेखा एक परिमेय संख्या और एक पूर्ण संख्या गुणनफल को दर्शाती है। इनमें से कौन सी संख्याएं हैं? जीरो और तीन बटे आठ। तो स्टूडेंट्स तीसरा उत्तर हो जाएगा तीन बट्टे अट्ठाईस और जीरो। अगला देखिए, तीन बट्टे ग्यारह माइनस आठ बट्टे ग्यारह का गुणनफल माइनस चौबीस बट्टे ग्यारह होता है। दो बट्टे पाँच, नौ बट्टे आठ और चार बट्टे सात का गुणनफल बहत्तर बट्टे के है, तो के का मान ज्ञात करना है, दो सौ अस्सी उत्तर आएगा स्टूडेंट्स। आठ बट्टे नौ और माइनस सोलह बट्टे तीन का हल करना है, उत्तर आ जाएगा माइनस का एक बट्टे छः। चार बट्टे नौ भाग पाँच बट्टे सत्ताईस, बारह बट्टे पाँच होता है। क्वेश्चन मार्क की जगह हमें कौन सी संख्या आएगी वह बतानी है स्टूडेंट्स, तो लुप्त परिमेय संख्या दो बट्टे तीन होगी। अब हम करेंगे स्टूडेंट्स कक्षा दस में विषय English का क्यूज अभ्यास इसी वीडियो के अंदर। अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, ताकि आपको सबसे पहले सबसे तेज़ अपडेट्स मिलते रहें।
दे देखिए पहला प्रश्न। English का है स्टूडेंट्स ये। हमें सिंपल प्रेजेंट टेंस फॉर्म जो वर्ब हमें सिंपल प्रेजेंट टेंस बनाना है, जो वर्ड दे रखा है आपको ब्रैकेट के अंदर, जैसे पहले में वांट दे रखा है। तो क्या हो जाएगा? The teacher wants to speak to your parents today. Same है, वर्ब चेंज करनी है, वर्ब बतानी है। The tailors sew the new clothes. The teacher scolded his students. Simple past tense बताना था हमें, वर्ब बतानी है। My neighbour will work in in very big factory from the next week. अगला है simple past. He sold his car last month. The children played a game in which the tense is given sentence written. Simple past. Simple future tense बताना है। रोज इज, तो ब्लूम का क्या हो जाएगा? Will Bloom. Simple future हो जाएगा will bloom in the winter. अगला देखिए सिंपल प्रेजेंट फॉर्म में बदलना है। The sun rises in the east. अगला वर्ड बतानी है honesty is the best policy. अगला I came home late yesterday. अगला we will go to grandmother's house next Sunday. अगला स्टूडेंट्स हम करेंगे कक्षा दस में विषय हिंदी का क्विज अभ्यास इसी वीडियो के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं। पक्षी आसमान में उड़ते हैं, वाक्य में पक्षी कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक। धीमी चाल से चलता है हाथी, चाल क्या है? भाववाचक है। कोयल की बोली में मीठी मिठास है, मिठास क्या होता है? भाववाचक होता है। पार्क में बच्चा बहुत देर टहला, बच तो बच्चे का भाववाचक क्या हो जाएगा? बचपन हो जाएगा। जंगल में शेर दहाड़ता है या दहाड़ रहा है तो शेर कौन सा है? जातिवाचक है। पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा, मंगल कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा है। हम सबको मेहनत करनी चाहिए, हम उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से संबंधवाचक सर्वनाम क्या है? जो। निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक किसी। मीता गाना गा रही है, मीता कौन सा सर्वनाम, मीता शब्द के लिए कौन सा सर्वनाम आएगा? वह। क्रिया पढ़ना से बनने वाली सही वाक्य चुनो। कार्तिक पढ़ रहा है। दिए गए वाक्यों में किस गुण के कार्य क्रिया का उपयोग नहीं, क्रिया का यूज नहीं हुआ है? तो राम की बहन माया, इसमें क्रिया नहीं है। तो स्टूडेंट ये था हमारा पूरा क्विज अभ्यास कक्षा दस का, तीनों विषयों का एक ही वीडियो के अंदर। इसी प्रकार अन्य देखने के लिए जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।